दोस्तों, इंडियन क्रिकेट फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। जी हाँ दोस्तों, दरसल रिपोर्ट्स की माने तो अब गौतम गंभीर टीम इंडिया के न्यू हेड कोच होंगे और इसका ओफिशल अनौंसमेंट भी हो चुका है। दरसल जून के एंड तक राहुल द्रविड का कार्यकाल समाप्त हो जाएगा। और उसके बाद टीम इंडिया न्यू हेड कोच के रूप में गौतम गंभीर को देख रही है। फिल्डिंग कोच के रूप में साउथ अफ्रीका के महान खिलाडी जोंटी रूट को चुना गया है। दरसल जोंटी रूट को आज भी दुनिया के सबसे खतरनाक फिल्डरों में गिना जाता है। परिसी को देखते हुए BCCI ने पहली ही बार में जोंटी रूट को टीम इंडिया का फिल्डिंग कोच बना दिया। ऐसे में देखना दिल्चस्थ होगा कि गौतम गंभीर टीम इंडिया को किस उचाई तक ले जाते हैं।